दोस्तों जैसे कि मैंने आप सभी को इससे पहले के वीडियो में बताया था कि किस परकार से चीन जो है बरंपुत्र नदी पर एक बिसाल बांध बना रहा है और कहना कि इस बांध के बनाने से भारत को और कहना कि बंगला देश को बहुत सारे मुसीबतों का शामना करना पर सक अब बहुती बिसाल और बहुती बहुत कईला बहुत बहुती बड़ा के यहां है कि बहुत बहुत बड़ा चीज का इलाने वाली है बरंपुत्र नदी पर एक बहुत Hier बहुत बाँज बीसाले ही बहुती बड़ा बांद बनाने जा रही है और कहना है कि इसे हम लोग चीन को टक्कर बोल सकते हैं जिस परकार से भारत ने यहाँ पर चीन को जबाब देते हुए उशी की भासा में जिस परकार से चीन बरहमपुत्र नदी पर एक बिसाल बांद बना रहा है तो उशी परकार अब भारत सरकार भी बरहमपुत्र नदी में एक बहुती बड़ा बांद बनाने जा रही है और यह बांद होगी अरुनाचल परदेश में और कहना कहीं इस बांद के बनने से जितनी भी सारी यहाँ पर अरुनाचल परदेश के किसानों को अरुणाचल परदेश के लोगों को पानी की दिक्कते होती है चाहे सीचाई करने में दिक्कत होती है किसानों को तो तमाम चीजों की यहाँ पर जुरूरत पूरी होने वाली है यह बांध बंदने से इसके बारे में भी फुल डीटिल में बताऊंगा और साथी साथ में आपको बताऊंगा कि जिस परकार से भारत के सैनिक और चीन के सैनिक जो है गलवान वेली पर जिस परकार से जरफ हुई थी और उस जरफ में जिस परकार से भारत के 20 सैनिक सहीद हो गए थे तो यहाँ पर अमेरिका ने अपने रिपोर्ट में इसा कहा है कि चीन ने उस घटना को जान बुच कर अंजाम दिया था चीनी सरकार ने जान बुच कर गलवान भेली की घटना को अंजाम दिया था यहाँ पर अमेरिका के संसद ने इसा कहा है और कहना कि इस खबर के बारे में भी मैं आपको विस्तार से बताऊंगा दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेश्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेर भी कर दीजिएगा दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला जो खबर है वह ही है कि मैंने आपको बताया था कि चीनी सरकार बरंपुत्र नदी पर एक बहुती बिशाल बांद बना रही है ताकि जिस परकार से चीन जो है बरंपुत्र नदी पर बांद बना रहा है तो उसी परकार से भारत भी बना रहा है यहाँ पर चीन को दिखाने के लिए नहीं बलके भारत अपने तमाम जरूरतों को पूरा करने के लिए क्योंकि दोस्तों देखिए अरुना चल परदेश में हर साल बहुत ज़्यादा बाढ़ भी आती है और कहना कि वहाँ पर पानी की कमी बहुत ज़्यादा है और कहना कि इसी पानी की कमी को पूरा करने के लिए और कहने कहीं सिचाई की बेवस्था को अस्थापित करने के लिए क्योंकि किसानों को सिचाई करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और कहने कहीं यहां बांध बंधने से वहाँ पर किसानों की तमाम मुशिबते दूर हो शकती है हर साल जिस परकार से अरुना चलपरदेश में बांड आती है उन तमाम समस्यां खतम होने वाली है और शांसाल अरुना चलपरदेश में जिस परकार से बिजली की कमी है तो यहां पर बिजली की कमी को भी यहां पर दूर किया जाएगा और कहना कि यहाँ परियोजना है इससे लगबग बहुत शाड़े भारत को फायदे होने वाली है तो यहाँ पर चीनी मीडिया को चीनी सरकार को मिर्ची लग गई है क्योंकि दोस्तों देखिए हम सभी को पता कि चीन हमें जलाने के लिए हमें मुसीबत में डालने के लिए ही बरंपुत्र नदी पर एक बांध बना रहा है और कहना कि जिस प्रकार से भारत सरकार ने यह ऐलान किया कि भारत सरकार भी बरंपुत्र नदी पर बांध बनाएगा तो यहाँ पर चीनी मीडिया और चीनी सरकार आप जो बिली बिला गई है मिर्शी लग चुकी है और कहना है कि इसका बिरोध भी कर रहा है लेकिन मैं आपको बदा दो कि दोस्तो देखिए जितना भी चीनी सरकार चीनी मीडिया बिरोध कर ले भारत अपने रास्ते पर हमेशा सही तरीके से चलेगा और दुनिया की कोई भी ताकत उसे नहीं रोक शकता है अब दोस्तों यहां पर अगले ख़बर के बारे में बात कर लेते हैं तो यहां पर अगला जो ख़बर है वो यही है कि जैसे कि हम सभी को पता है कि जिस परकार से गलवान वेली में भारत के सैनिक और चीन के सैनिकों के बीच में जरप हुई थी तो वहाँ पर लगबग भारत का 20 सैनिक सहीद हो गए थे और चीन के भी लगबग 40 से भी अधीक सहीद हो गए थे मारे गए थे उस जरप में और कहना है दोस्तों यहाँ पर अमेरिका के संसद में कॉंग्रेस पार्टी ने एक रिपोर्ट वहाँ पर दायर की और अमेरिका ने अपने रिपोर्ट में शक कहा है कि चीन ने जान भुचकर और साजिस के तौर पर इसे खचना को अंजाम दिया और कहना कहीं अमेरिका ने जो इस रिपोर्ट में शक कहा है कि चीनी सरकार और चीनी सैनिक चीन के रक्षा मंतिरी ने वहाँ के तमाम सैनिकों को चीनी सैनिकों को ट्रेनिंग दिया कि भारत के साथ युद्ध होने वाली है और कहना कि यूद का वहाँ पर पूरी तरीकी से धमकियां देकर और कहना कि चीनी सेनिकों को साहित करके इस घटना को अंजाम दिया गया है यहाँ पर अमेरिका संसद में अमेरिका ने अपने रिपोर्ट में इशक कहा है और कहना कि दोस्तों अमेरिका ने अपनी रिपोर्ट में यहां तक कहा है कि चीन जो इस घटना को अंजाम दिया था तो इस घटना को अंजाम देने का बश मकसद एक ही था और वह मकसद था कि अपने परोशी देशों को ढराना क्योंको देखे चीन की जो निती है बिस्तारवादी है मैं आपको हर एक वीडियो में आपको बताता हूं और कहना कि चीन ने इस घटना से बस अपने परोसी तमाम देशों को डराना चाहता था और कहना कि जिस परकार से भारत के 20 सैनिक शहीद हुए थे तो यहां पर जो है अ अपना विस्तारवादी निती को फैला ले अपने सैनिकों को चीतना भी उससाहिद कर ले लेकिन हमारे देश भारत से कभी नहीं टिक सकता है हमारे भारत से अगर उसका कभी यूद भी होता है तो हमारे देश के सैनिक भी लड़ेंगे और हमारे देश के हम जैसे नौजबा भारत ना कभी डरा है भारत के सैनिक ना कभी डरे हैं और नए भारत के नजवान कभी डरे हैं चीन से और हमें उसको उसी के भासा में जवाब देने के लिए तैयार हैं और अगर कभी फ्यूचर में चीन से हमारा यूद भी होता है मुकाबला भी होता है तो हम नजवान भी अ परसेंट सही है कि इससे भी भारत और चीन के सैनिकों के बीच में कई चरब हो चुकी है जाओ आ रहे जो चाहिए है अमेरिका जो रिपोड किया है तो इसका रिपोर्ट का विरोज अब यहां पर चीन भी कर रहा है कि अमेरिका का रिपोर्ट गलत है बलकि यहां पर जो अमेरिका ने रिपोर्ट दिया है जो अमेरिका ने रिपोर्ट किया है तो यह रिपोर्ट पुरी तरी के से 100% सत्थ है क्योंकि चीन जान बुचकर भारत के सैनिकों के उपर अटेक किया था क्यूंकि भारत के सेना और चीन के सेना आपस में बंदूख हतियार लेकर नहीं लड़ सकते हैं अगर कोई भी झरप होती है कोई बात होती भी है तो बहशी कर सकते हैं लेकिन जितने भी यहाँ पर यूद का जितने भी सारे यहाँ पर rule and regulation थे सभी को तोड़ते हुए चीन ने एक साजिस किया था चीन की रक्षा मंतिरी ने एक साजिस किया था और कहने कि चीनी सैनिकों को धारदर हतियार दिया गया था चाकि भारत के सेने को बारत के नौजवाने के आटेक किया जाएं सेनीकों के आपर और उसे मारा जाएं घायल किया जाबं यह पूरी तर की जान बूचकर साजिस के तौर पर चीन बेखर रहता को अंजाम दिया था अइसा यहां पर अमेरिका का कहना है अमेरिका ने अपना रिपोर्ट में ऐसा खुलाशा किया है तो दोस्तों आप लोगों को इस बारे में क्या लगती है अगर आप लोगों को यहां पर कुछ भी डाउट है और मेरी बाते आप लोगों को अगर कुछ भी समझ में ना आई हो तो मुझे इस वीडियो के कमेंट में आप अपनी राए जरूर दीजेगा तो गाईज अगर यह वीडियो आप लोगों को पशंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजेगा तो गाइज फिर मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में कल तब तक के लिए दोस्तो जहिंद वंदे मातरम